नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
कल 9 फरवरी को होगी कैबिनेट की बैठक। झारखंड सरकार के कैबिनेट की बैठक 9 फरवरी को होगी। शाम 4 बजे से होने वाली बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। बैठक में राज्य के विकास से संबंधित महत्वपूर्ण योजनाओं पर विचार के बाद फैसला किया जाएगा। बजट सत्र में होंगे 17 कार्य दिवस। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र 27 फरवरी से आरंभ होगा। सत्र की शुरुआत राज्यपाल के अभिभाषण से होगी। इस दौरान कुल 17 कार्य दिवस होंगे। वित्त वर्ष 2023-24 का वार्षिक बजट 3 मार्च को पेश होगा। बजट सत्र का समापन 24 मार्च को होगा। विधानसभा सचिवालय ने बजट सत्र का औपबंधिक कार्यक्रम जारी कर दिया है। सत्र के दौरान 1 मार्च को वित्त वर्ष 2022-23 का तीसरा अनुपूरक बजट पेश होगा। चर्चा के बाद 2 मार्च को इसे पारित किया जाएगा। इसके बाद आगामी वित्त वर्ष का बजट प्रस्तुत होगा। 5 मार्च से 12 मार्च तक सदन की कार्यवाही स्थगित रहेगी। इस बार शनिवार को भी सत्र आहूत किया गया है। कैशकांड मामले में विधायक नमन विक्सल से पूछताछ। अब तक कांग्रेस से निलंबित इरफान अंसारी और राजेश कच्छप ने दिए ईडी के सवालों के जवाब, खुद को बताया पाक पवित्र। सरकार गिराने को लेकर विधायकों की खरीद फरोख्त से संबंधित मामले की जांच कर रही ईडी आज कांग्रेस से निलंबित विधायक नमन विक्सल कोंगाड़ी से पूछताछ कर रही है। अब तक कांग्रेस से निलंबित विधायकों में डॉक्टर इरफान अंसारी और राजेश कच्छप को सवालों के लपेटे में ले चुकी है। दोनों विधायकों ने इस मामले में खुद को पाक पवित्र ही बताया है। वहीं आज नमन विक्सल कोंगाड़ी से पूछताछ कर रही है। वे निर्धारित समय पर ईडी कार्यालय पहुंचे। वहां उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा है कि कैश कांड मामले में ईडी जो भी सवाल करेगी उसका जवाब दूंगा। मैंने सारी तैयारी कर ली है। ट्रक ने दो सगे भाइयों को कुचला, जाम व लाठीचार्ज। रांची के बुट्टी मोड़ स्थित चौधरी पेट्रोल पंप के पास तेज रफ्तार मालवाहक ट्रक ने मंगलवार रात 8:30 बजे बाइक सवार दो सगे भाइयों को कुचल दिया। दोनों की मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद उग्र हुए लोगों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। मृतकों का नाम रणधीर सिंह और सुधीर सिंह है। दोनों जुमार पुल के समीप बसंत कॉलोनी में रहते थे। दुर्घटना के बाद लोगों ने सड़क जाम कर दी। इससे वाहनों की लंबी कतार लग गई। सदर डीएसपी प्रभात रंजन बरवार, सदर थानेदार श्याम किशोर महतो, बरियातू थानेदार ज्ञान रंजन, खेलगांव थाना प्रभारी मौके पर पहुंचे व लोगों को समझाने का प्रयास किया, पर प्रदर्शन कर रहे लोग उग्र हो गए। बसों व ऑटो में तोड़फोड़ शुरू कर दी। पुलिस ने पहले इनको खदेड़ा, फिर लाठियां बरसाई। पुलिस ने तोड़फोड़ कर रहे लोगों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा, जिससे अफरा तफरी मच गई। लोग इधर उधर भागने लगे। कुछ ही देर में जाम हटा और बूटी मोड़ की यातायात सामान्य हुई।
हजारीबाग में गांव के बाद अब शहर में हाथियों ने दी दस्तक, दो को कुचला, तीसरा गंभीर, नाराज लोगों ने किया एनएच सौ जाम। अब तक जंगलों से लगे गांव में गजराज का आतंक था, लेकिन अब इन्होंने शहर में भी उत्पात मचाना शुरू कर दिया है। एक हाथी ने बुधवार की अहल सुबह कुम्हारटोली और खिरगांव काली मंदिर के समीप दो व्यक्तियों की जान ले ली है। वहीं एक महिला गंभीर रूप से घायल है। इससे इलाके में हलचल का माहौल है। मृत व्यक्ति दामोदर साव व बाबू साव है। महिला गंभीर रूप से घायल है, जिसे रांची इलाज के लिए भेजा गया है। मिली जानकारी के अनुसार हाथियों के दल से पिछड़कर एक अकेला हाथी खिरगांव के रास्ते शहर में प्रवेश किया और शमशान काली के समीप खेत में काम कर रहे एक वृद्ध को उठाकर पटक दिया। उसके मरने के बाद हाथी आगे बढ़ा और कुम्हारटोली विद्या मंदिर में घुसकर वहां एक और व्यक्ति की जान ले ली, साथ ही एक महिला को भी घायल कर दिया। लोग हाथी के डर से भयभीत हैं और सड़कों पर उतर आए हैं। ज्ञात हो कि 2019 में भी जून में पिछड़े हाथी ने तेरह लोगों की जान ले ली थी। हालांकि यह कोई पहली बार नहीं है, बल्कि इससे पहले भी हजारीबाग में हाथी जमकर उत्पात मचा चुके हैं। पिछले साल नवंबर में हजारीबाग पूर्वी वन प्रमंडल के दारू में कई एकड़ में लगी आलू, गोभी व मटर की फसल को बर्बाद कर दिया गया था।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
झारखंड के 7,500 सरकारी स्कूलों में शुरू होगी पूर्व बालपन कक्षा, केंद्र सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई राशि। झारखंड के 7,500 सरकारी विद्यालयों में पूर्व बालपन प्ले ग्रुप शिक्षा के नाम से नई योजना शुरू की जाएगी। इन विद्यालयों में शिक्षा विभाग द्वारा पूर्व में प्राथमिक शिक्षा संचालित की जाती है। इन विद्यालयों में प्ले ग्रुप की कक्षा के अनुसार संसाधन उपलब्ध कराया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा विद्यालयों में पठन पाठन के लिए सामग्री, खेलकूद के सामान, वर्ग कक्षा के लिए फर्नीचर, क्लासरूम में पेंटिंग की व्यवस्था कराई जाएगी। 7,500 विद्यालयों में 444 विद्यालयों के लिए केंद्र सरकार द्वारा राशि उपलब्ध कराई गई है। इन विद्यालयों को संसाधन युक्त करने का कार्य चल रहा है। केंद्र सरकार द्वारा प्रति विद्यालय एक लाख पचहत्तर हजार की दर से राशि उपलब्ध कराई गई है। शेष विद्यालयों के लिए राज्य सरकार की ओर से राशि दी जाएगी। राज्य सरकार की ओर से प्रति विद्यालय डेढ़ लाख की दर से राशि देने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत कक्षा एक में नामांकन के पूर्व तीन वर्ष की पढ़ाई करनी होगी। इसमें दो वर्ष आंगनबाड़ी में व एक वर्ष की पढ़ाई स्कूल में होगी। नई नीति के तहत अब कक्षा एक में छह वर्ष में बच्चों का नामांकन लिया जाएगा। गोल्ड मेडलिस्ट आशा के घर ना पानी ना शौचालय, अपनी रफ्तार से पूरे देश को चमत्कृत कर देने वाली आशा किरण बारला का परिवार मुफलिसी का जीवन जी रहा है। आशा ने इस बार भोपाल में चल रहे खेलो इंडिया यूथ गेम्स की एथलेटिक्स स्पर्धा में दो दो गोल्ड मेडल हासिल कर गुमला और झारखंड का नाम रोशन किया है। लेकिन प्रशासनिक कुव्यवस्था और लापरवाही का आलम यह है कि आशा के गांव नावाडी स्थित घर पर ना तो पीने के पानी की व्यवस्था है और ना ही शौचालय की सुविधा।
गुमला जिले के कामडारा प्रखंड के नावाडी गांव में रहने वाले आशा के परिवार को मिला प्रधानमंत्री आवास दो साल बाद भी पूरा नहीं हो पाया है। नतीजतन उनका परिवार मिट्टी के एक जीर्ण शीर्ण घर में रहता है। उनकी बड़ी बहन फ्लोरेंस बारला भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर की एथलीट है। आशा के पारा शिक्षक पिता विलियम बारला की मार्च 2013 में मौत हो गई थी। मिट्टी के घर में मां रोजालिया आइंद, दो भाई, एक भाभी और दो बहनें रहती है। कामडारा सीओ दीप्ति प्रियंका कुजूर ने कहा है कि समस्याएं सुलझाने के लिए प्रखंड प्रशासन प्रयासरत है। इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे छात्र की हत्या, अधजली लाश, स्कूटी और पेट्रोल की बोतल बरामद। झारखंड के गिरिडीह में पिकनिक स्पॉट खंडोली में एक छात्र की अधजली लाश मिली है। मृतक की पहचान बिरनी थाना इलाके के घाघरा गांव निवासी सत्रह वर्षीय विशाल सिंह के रूप में हुई है। विशाल राजस्थान के कोटा में इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहा था। फिलहाल वह अपनी मां के साथ पचम्बा थाना इलाके के कृष्ण नगर में रह रहा था। बताया जाता है कि मंगलवार की शाम को खंडोली तरफ से एक वन विभाग के कर्मी ने सड़क के किनारे झाड़ियों में अधजली लाश देखी। वन कर्मियों ने तुरंत ही इसकी सूचना बेंगाबाद थाना प्रभारी शशि सिंह को दी। पुलिस मौके पर पहुंची तो देखा कि एक लड़के की लाश और बगल में स्कूटी है और तकरीबन आधा बोतल पेट्रोल एवं मोबाइल पड़ा है। शव के पास पड़े मोबाइल फोन से मृतक के परिजनों को जानकारी दी गई। सूचना पर मृतक के चाचा ललन सिंह समेत कई लोग पहुंचे। शव की पहचान की गई और लाश को सदर अस्पताल लाया गया। परिजनों ने बताया है कि मृतक के पिता सऊदी अरब में इंजीनियर हैं, जबकि विशाल कोटा में पढ़ाई कर रहा था। दो सप्ताह पहले ही वह गिरिडीह के एसपीएस में प्रैक्टिकल परीक्षा देने कोटा से गिरिडीह आया था। मंगलवार की सुबह वह कृष्ण नगर स्थित अपने घर में अपनी मां को यह कहकर निकला था कि उसे स्टडी बुक लाने जाना है। विशाल स्कूटी से ही घर से निकला था। इस मामले को गंभीरता से लेते हुए पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। हालांकि जैसे ही शव को सदर अस्पताल लाया गया, पहले आक्रोशित ग्रामीण व परिजन सैकड़ों की संख्या में टावर चौक पर शव को रखकर घंटों तक हंगामा किया और न्याय की मांग की। सूचना मिलने के बाद सदर एसडीओ विशाल दीप खलगो भी दलबल के साथ धरना प्रदर्शन स्थल पहुंचे और काफी मशक्कत के बाद लोगों को समझाया बुझाया गया। नगर निगम और नगर पालिका चुनाव के लिए इंतजार बरकरार। चुनाव में ओबीसी आरक्षण नहीं देने को सुप्रीम कोर्ट में चल रही सुनवाई। मुख्य सचिव ने कहा, कोर्ट के आदेश पर ही होगा चुनाव। झारखंड में अभी नगरपालिका और नगर निगम चुनाव होने के आसार नहीं दिख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में इन चुनाव में ओबीसी को आरक्षण नहीं देने को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई चल रही है। यह अवमाननावाद याचिका गिरिडीह के सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने दायर की है। इस पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब मांगा था। राज्य के मुख्य सचिव की ओर से सुप्रीम कोर्ट ने जवाब दे दिया गया है। यह जवाब शपथ पत्र के माध्यम से दे दी गई है। अपने जवाब में राज्य सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट को बताया गया है कि राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के मुताबिक ही चुनाव कराएगी। सुप्रीम कोर्ट में दिए गए जवाब में बताया गया है कि राज्य में निकाय चुनाव की प्रक्रिया शुरू की गई है। नगर निगम और नगर पालिकाओं में मेयर और अध्यक्ष पद के आरक्षण को लेकर नगर पालिका अधिनियम में संशोधन किया गया है। विधानसभा से पारित इस संशोधन के अधि सूचित होने के बाद राज्य में निकाय चुनाव कराया जाएगा। मुख्य सचिव ने शपथ पत्र के माध्यम से जवाब देते हुए अनुरोध किया है। उन्होंने सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेश का कोई उल्लंघन नहीं किया है। ऐसे में राज्य सरकार को अवमाननावाद से मुक्त किया जाए। बयालीस हॉस्पिटलों के 100 मीटर वाले क्षेत्र साइलेंस जोन घोषित। राजधानी के बयालीस हॉस्पिटल के 100 मीटर वाले क्षेत्र को साइलेंस जोन घोषित किया गया है। ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग ने यह फैसला लिया है। वहीं कई क्षेत्रों में ध्वनि के मानकों का पालन करने का आदेश दिया गया है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग की अलग-अलग अधिसूचनाओं के आधार पर विभिन्न क्षेत्रों में निषेधाज्ञा लागू की गई है। जारी निषेधाज्ञा अगले साठ दिनों के लिए लागू रहेगी। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग ने निर्देशित करते हुए कहा है कि ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण नियमावली 2000 के तहत रांची के सिविल कोर्ट एवं हाईकोर्ट कोर्ट परिसर की 100 मीटर की दूरी के अंदर पड़ने वाले क्षेत्र को साइलेंस जोन घोषित किया गया है। इन क्षेत्रों में सुबह 6 बजे से रात के 10 बजे तक 50 डेसिबल आवाज निर्धारित की गई है। वहीं रात के 10 बजे से सुबह 6 बजे तक 40 डेसिबल ध्वनि निर्धारित की गई है। इसके अलावा श्याम प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय, रांची विश्वविद्यालय, निर्मल कॉलेज, योगदा सत्संग महाविद्यालय और बीआईटी मेसरा रांची परिसर को साइलेंस जोन घोषित किया गया है। इन क्षेत्रों में भी सुबह छह बजे से रात दस बजे तक पचास डेसिबल आवाज निर्धारित की गई है। वहीं रात दस बजे से सुबह छह बजे तक चालीस डेसिबल ध्वनि निर्धारित की गई है। एनटीए ने जेईई मेन सेशन वन का रिजल्ट किया जारी। लोहरदगा के आयुष कुमार निन्यानवे दशमलव निन्यानवे परसेंटाइल के साथ Jharkhand topper. National testing agency NTA ने सोमवार की आधी रात के बाद जेईई मेन सेशन वन का रिजल्ट जारी कर दिया। टेस्ट में झारखंड के छात्रों ने शानदार प्रदर्शन किया है। लोहरदगा के रहने वाले आयुष कुमार सिंह निन्यानवे दशमलव निन्यानवे परसेंटाइल अंक के साथ झारखंड के टॉपर बने हैं। आयुष रांची में रहकर जेईई की तैयारी कर रहे हैं। इसके अलावा रांची के आदित्य प्रकाश ने निन्यानवे दशमलव अंठानवे, साबिल अहमद निन्यानवे दशमलव अंठानवे, प्रतीक रतन निन्यानवे दशमलव पंचानवे, निशांत कुमार ने निन्यानवे दशमलव पंचानवे, पतरातू के विभांश कुमार ने निन्यानवे दशमलव संतानवे, जमशेदपुर के तुषार कुमार सिंह ने निन्यानवे दशमलव चौरानवे व धनबाद के आदित्य रंजन सिंह ने निन्यानवे दशमलव इक्यानवे परसेंटाइल स्कोर हासिल किया है। वहीं लड़कियों में आशी गुप्ता निन्यानवे दशमलव छप्पन और पलक चौधरी निन्यानवे दशमलव तिरपन परसेंटाइल अंक के साथ टॉप स्कोर लिस्ट में शामिल हैं। जेईई मेन में रांची से लगभग चार हजार छात्रों ने परीक्षा दी थी। पलामू में रात के अंधेरे में माफिया कर रहे पत्थर की तस्करी, बारह हाईवा और ट्रक जब्त। जिले में रात के अंधेरे में माफिया पत्थरों की तस्करी कर रहे थे। इसका खुलासा प्रशासनिक कार्रवाई में हुआ है। प्रशासनिक कार्रवाई में बारह हाईवा और ट्रक को जब्त किया गया है, जबकि पत्थर माफिया गाड़ियों को छोड़कर भाग गए हैं। अधिकारियों ने सभी गाड़ियों को जब्त कर थानों में रखा है। इस मामले में पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है। पुलिस गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन नंबर से उसके मालिकों की पहचान करने में जुटी है। दरअसल पलामू जिला प्रशासन को सूचना मिली थी कि नेशनल हाईवे अंठानवे और पचहत्तर से बड़ी पैमाने पर रात के अंधेरे में माफिया पत्थरों की ढुलाई कर रहे हैं। इसी सूचना के आधार पर सदर एसडीएम राजेश कुमार शाह और जिला खनन पदाधिकारी आनंद कुमार के नेतृत्व में मंगलवार की देर रात छापेमारी शुरू हुई। पांडवा और नवा बाजार थाना क्षेत्र के सीमा पर नेशनल हाईवे अंठानवे पर दोनों अधिकारियों ने चेकिंग शुरू किया। चेकिंग अभियान में बारह हाईवा और ट्रक को जब्त किया गया। प्रशासनिक टीम जैसे ही नेशनल हाईवे अंठानवे पर पहुंची, ट्रक हाईवा के ड्राइवर और खलासी अपनी गाड़ियों को छोड़कर भाग गए।